आज मैं आपको दीपक के बारे में बताऊंगी। काम को शुभ करने के लिए दीपक को जलाया जाता है। भारतीय परंपरा का मानना यह है कि ईश्वर हमारे सामने प्रकाश के रूप में है, इसलिए किसी भी शुभ काम को करने के लिए, पूजा पाठ को करने के लिए दीपक जलाकर ईश्वर का आवेदन करते हैं। दीपक जलाने का मतलब है कि ज्योति के रूप में देवी देवता वहाँ पर मौजूद हैं, ताकि हम उनकी पूजा कर सकें। शाम को कितने बजे दीपक जलाना चाहिए? पाँच से सात बजे के बीच सही रहता है। इतवार के दिन तुलसी के सामने दीपक नहीं जलाना चाहिए। दरवाजे पर दीपक जलाने का क्या मतलब है? मान्यता के अनुसार हर दिन घर में दीपक जलाने से सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार हर दिन शाम के समय घर के मुख्य दरवाजे पर दीपक जलाने से धन की लक्ष्मी प्रसन्न होती है। दीपक का आविष्कार कब हुआ? दीवा, दीपा, दीपबत्ती या मोमबत्ती का आविष्कार पाँच हज़ार साल पहले हो गया था। इसके लिए वनस्पति तेल या जानवरों की चर्बी का इस्तेमाल होता था। घरों में रोशनी करने के लिए मशालों, दीपक, लालटेन का विकास प्राचीन भारत, चीन और मिस्र की सभ्यता से ही हो गया था। दीपक का क्या महत्व है? पूजा में घी और तेल का दीपक जलाया जाता है। वैसे दीपक जलाने से सकारात्मक रूप से भी देखा गया है कि इसे अपने जीवन में अंधकार हटाने के लिए, प्रकाश के लिए जोड़ा जाता है। दीपक प्रकाश का प्रतीक है, ज्ञान का। इसलिए कहा जाता है कि दीपक को पूजा के समय जलाना चाहिए। घर में कौन सा दीपक जलाना चाहिए? तेल और घी का दीपक जलाना सर्वोत्तम माना गया है। पूजा में कितने दीपक जलाने चाहिए? छोटी दिवाली के दिन घर में मुख्यतः पांच दीपक जलाना चाहिए। एक पूजा के स्थान पे, दूसरा रसोई में और तीसरा उस जगह जहां हम पानी पीते हैं और चौथा पीपल के पेड़ पर और पांचवा घर के मुख्य दरवाजे पर। यम का दीपक कब जलाना चाहिए? धनतेरस से एक दिन पहले यम का दीपक जलाना शुभ माना गया है। कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को यम का दीपक जलाने की परंपरा है। दिवाली के दिन कितने बजे पूजा करनी चाहिए? सबसे उत्तम समय पाँच बजे से सात बजे के बीच।